नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Hansraj Singh. आज की इस वीडियो में हम पूरी तरीके से जानेंगे राष्ट्रीय कैडेट कोर पूर्व छात्र संघ यानी कि national cadet corps alumni association क्या है, इसके बारे में क्या वेबसाइट बनी हुई है, क्या इसका पीडीएफ रिलीज़ किया गया है बुकलेट के रूप में, पूरी जानकारी लेंगे हम इस वीडियो में। बने रहिए अंत तक। यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसके नोटिफिकेशन आपको पहुँचते रहें। चलिए शुरू करते हैं। तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसके माध्यम से आप ऑनलाइन घर बैठे NCC alumni association में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, जिसका फ़ीस है हंड्रेड रुपीज़। सौ रुपये आपको ऑनलाइन पे करने होते हैं, जिसके बाद में आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाता है। तो इसमें क्या ग्लिच हैं, क्या इसमें कमियां हैं, इसको भी हम जानेंगे, क्या इसके बेनिफिट्स हैं। ये हम बुकलेट हमने डाउनलोड करी है ऑफिशियल वेबसाइट से। वेबसाइट हम आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा देंगे। चलिए इसको आगे देखते हैं। इस तरीके से कुछ इसका इंटरफेस रहेगा। यहाँ पर आपको रेड एंड ब्लू कलर में थोड़ा सा पुलिस जैसा फील होगा, जैसा कि आपकी जो यूनिफॉर्म है खाकी कलर की बनाई गई है। ये जो NCC alumni association है ये बेसिकली उन कैडेट्स के लिए है जो कि पहले कैडेट के रूप में कार्य कर कर चुके हैं और अभी वर्तमान में कैडेट के रूप में कार्य नहीं कर रहे हैं। यानी कि वो पहले पूर्व छात्र तो हैं ncc के, लेकिन अभी वह अपना कोई और अन्य कार्य कर रहे हैं देश में या फिर विदेश में कहीं पर भी रह करके सेवाएं दे रहे हैं। कुछ एलुमनी जो हमारे फेमस हैं उनके इसमें फ़ोटोज़ लगाई गई है, उनका पद है, उनका नाम है, आप लोग देख सकते हैं। ncc के पूर्व छात्रों को क्या-क्या सुविधाएं दी जाएंगी। ncc से संबंधित राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर गतिविधियों में सहयोग मिलेगा, राष्ट्रीय और राज्य स्तर के कार्यक्रमों में उपस्थिति होगी, प्रशिक्षण, समाज सेवा और सामुदायिक विकास में भागीदारी होगी, हर छः महीने में सभा या फिर सेमिनार होगा, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर पूर्व छात्रों का सम्मान होगा, तिमाही समाचार पत्रिका जारी की जाएगी। इसके बाद कमज़ोर पूर्व छात्र को सहायता, आपकी मदद और समर्थन के लिए आत्मीयता समूह के गठन। इसका मतलब ये है कि ncc का जो पूर्व कैडेट रहा है उसको आपसी मदद के द्वारा या फिर इस संगठन के द्वारा सहायता दी जाएगी। इसके लिए कोई प्रयास किए जाएंगे, जो भी मीटिंग में फैसला लिया जाएगा तो उसको इस तरीके से हेल्प हो सकेगी।
NCC के उद्देश्यों को आगे बढ़ाने और राष्ट्र निर्माण में सहायता के लिए NCC के पूर्व छात्रों को एक साथ आने के उद्देश्य से 2021 में NCC पूर्व छात्र संघ पंजीकृत किया गया है। वर्तमान स्थिति में कार्यरत सदस्य विभिन्न क्षेत्रों में जीवन के किसी भी समय में योगदान करने में सक्षम होंगे। NCC पंजीकृत कैडेट्स और छात्र को लाभ और उनकी प्रगति के लिए पूर्व छात्रों के अनुभव और विशेषज्ञता का उपयोग करेगा। इसका मतलब ये है कि NCC जो लोग कर चुके हैं उनको संगठित करने के बाद उनको एक प्लेटफॉर्म पर लगाया लाया जाएगा, जिससे कि जो अभी वर्तमान में NCC के कैडेट हैं और छात्र हैं उनको मदद मिल सके, कुछ गाइडेंस मिल सके। इसी के साथ में राष्ट्रीय कैडेट कोर पूर्व छात्र संघ लक्ष्य और उद्देश्य, क्या इसके लक्ष्य हैं, किस उद्देश्य को लेकर के ये बनाया गया है, तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। NCC के उद्देश्यों को पूर्ण करने के लिए NCC के पूर्व छात्रों को एक साथ लाना और राष्ट्र निर्माण में सहायता करना, NCC के पूर्व छात्रों के बीच एकता और मजबूत बनाना। अभी क्या होता है कि NCC किसी ने एक स्थान से की, किसी ने दूसरे स्थान से की, तो देश के जितने भी नागरिक ऐसे हैं जो NCC कर चुके हैं उनके पास कोई भी अभी तक ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं था ऑफिशियल जिस पर वो संगठित हो सकें और एक दूसरे के बारे में परिचय प्राप्त कर सकें, उनकी जानकारी प्राप्त कर सकें। लेकिन अब एक ऑफिशियल एक प्लेटफॉर्म हमारे पास है जिसके माध्यम से हम एक दूसरे से कनेक्ट हो सकते हैं। इसमें समय समय पर क्या हो रहा है कि जो वेबसाइट बनाई गई है उसमें अपडेशन हो रहा है और जो कमियां थी उनको भी दूर किया जा रहा है। इस संबंध में मेरा भी एक ट्वीट था, उसको मैं आपको आगे बताऊंगा और किस तरीके से ऑनलाइन इसकी प्रोसेस है फॉर्म भरने की, रजिस्ट्रेशन की, किस तरीके से फीस जमा करना है, उसमें क्या कमियां आ रही हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। NCC के पूर्व छात्रों के बीच एकता और मजबूत करना, सामुदायिक विकास और राष्ट्र निर्माण के अनुरूप कार्य निष्पादित करना, बहुमूल्य सलाह प्राप्त करें और प्रशिक्षण और खेल के उच्च स्तर को बनाए रखने में NCC की सहायता करें। NCCA, इसमें जो NCC double A लिखा हुआ है इसका मतलब ये है national cadet corps alumni association, तो इसका फुल फॉर्म आप लोगों ने जान लिया है। के साथ पंजीकृत पूर्व छात्र के डेटाबेस को बनाए रखना और अपडेट करना। इसका मतलब ये है कि NCC alumni association में जो भी NCC कैडेट रह चुका है उसका डेटाबेस, एक डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम बनाया गया है इस पोर्टल पर, और इसको समय समय पर अपडेट करना है। जैसे कि नए छात्र जो आएंगे वो इसमें जुड़ेंगे, छात्र हम या फिर उनको ये कहें कि भारतीय नागरिक जो NCC कर चुके हैं या NCC में उनका किसी भी प्रकार से योगदान है, केवल NCC के कैडेट ही नहीं, इसमें पीआई स्टाफ को भी जोड़ा जा रहा है जिनका पाँच साल से अधिक का अनुभव है, और ऐसे आर्मी पर्सन्स को भी इसमें जोड़ा जा रहा है जो कि पहले इसमें सेवाएं दे चुके हैं, क्योंकि NCC अलग से विंग है, NCC का डीजी अलग होता है और सभी एकोमोडेशन अलग होते हैं और इसमें तीनों विंगें अलग होती हैं। जैसा कि आप लोगों को ज्ञात होगा, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों इसमें विंग्स अलग होती हैं। इसके बाद में NCC कैडेटों के लिए लाभ और प्रगति के लिए पंजीकृत पूर्व छात्रों के अनुभव का उपयोग, जो हमने सीखा NCC से, उससे किन दूसरे नए छात्रों को भी लाभ मिल सके, इसका भी यूज किया जाएगा। तो ये बहुत अच्छी पहल है, इसका मैं समर्थन करता हूँ।
भविष्य में बेहतर अवसरों के लिए पूर्व छात्र द्वारा NCC कैडेट को और अन्य पूर्व पूर्व छात्र को मार्गदर्शन प्रदान करना, कौशल विकास को बढ़ाना, बढ़ावा देना, पूर्व छात्रों के माध्यम से रोजगार योग्य कौशल प्रदान करना, सरकार में काम करना, भारत और विदेशों में प्रतिष्ठित उद्योग करना। तो ये बहुत बड़ा विजन है। इसमें ये लिखा हुआ है कौशल प्रदान करना, तो कौशल माना है स्किल, स्किल डेवलपमेंट का भी इसमें काम करने का काम किया जाएगा। सरकार में काम करना यानी कि सरकार में जो लोग हैं और स्पोर्ट्स में हैं, कई क्षेत्रों में हैं, तो आगे भी लोग इससे आगे आते रहें और सरकार में भी भागीदारी करते रहें। भारत और विदेश में जो भी इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनका भी इसमें यूज करना, योगदान क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें हैं। NCC और समाज के संपूर्ण विकास में NCCAA के पंजीकृत पूर्व छात्रों को शामिल करना, तो ये तो वही बात हो गई कि सभी का रजिस्ट्रेशन करना इसमें मैंडेटरी तो नहीं है, पूरा वॉलंटियर बेस पे है, जो करना चाहे वो कर सकता है, जो नहीं करना चाहे वो नहीं कर सकता है। इसमें सदस्यता की यदि बात करें तो आजीवन सदस्यता है और सहायक सदस्यता है। तो आजीवन में क्या है, NCC के सभी पूर्व कैडेट आजीवन सदस्य बनने के योग्य हैं। वेबसाइट पर नामांकन फॉर्म में क्यूआर कोड दिया गया है। चलिए इसमें क्यूआर कोड भी जोड़ दिया गया है जिसको आप स्कैन करके इसके सदस्य बन सकते हैं। फर्दर इसमें लिंक होगी जिसको क्यूआर में कन्वर्ट करके जोड़ा गया होगा वेबसाइट पर, जिसको आप स्कैन करेंगे तो आप एक पोर्टल पर चले जाएंगे। I hope कि ये सही से काम करेगा, हालांकि मैंने इसको चेक नहीं किया है, आप लोग इसको चेक कर सकते हैं। सहायता सहायक सदस्यता, तो इसमें दो भागों में डिवाइड किया गया है सदस्यता को, यानी कि मेंबरशिप को। एक तो है लाइफ टाइम मेंबरशिप है और एक है असिस्टेंट, असिस्टेंस के रूप में इसमें करा गया है। लेकिन इसमें जो NCC के पूर्व छात्र हैं यानी कि पूर्व कैडेट हैं, उनको तो पूरी तरीके से आजीवन सदस्यता दे दी जाएगी। इसका शुल्क सौ रुपये ही है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं लगने वाला। कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जो कि मैं आपको आगे बताने वाला हूँ क्या क्या डॉक्यूमेंट आपका लगेगा। सहायक सदस्यता में कम से कम एक वर्ष के लिए NCC में तैनात अधिकारी और पीआई कर्मचारी, जैसा कि मैंने आपको बताया था, सदस्यता के लिए पात्र हैं। सहायक NCC अधिकारी, असिस्टेंट NCC ऑफिसर, जिन्होंने NCC में कम से कम पाँच वर्षों तक सेवा की है, वे NCC के सहायक सदस्यता के पात्र हैं। आजीवन और सहायक सदस्यता के लिए ये वेबसाइट दी हुई है W W W dot India N C C Indian N C C dot N I C dot in. Website पर सौ रुपये का भुगतान करके रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये वेबसाइट जो आपको दी गई है यहाँ पर, ये ऑफिशियल वेबसाइट है NCC की, यहाँ से भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ से रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको एक दूसरी वेबसाइट पर रीडायरेक्ट किया जाएगा, तब आप जा करके जो NCC alumni association है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर यानी कि उसके पोर्टल पर पहुँचेंगे। तो अभी वर्तमान में यदि हम कहें तो NCC की दो वेबसाइट हो गई हैं, एक एलुमनी वाली और एक उसकी पेरेंट बॉडी या फिर पेरेंट वेबसाइट। इसके बाद है मानद सदस्यता। मानद सदस्यता में आपको गणमान्य व्यक्ति, उत्कृष्ट व्यक्ति और अन्य जिन्होंने NCCAA का NCC की सहायता की है, मानद सदस्यता के योग्य है। यह चुनाव NCCAA कार्यकारी समिति द्वारा नामांकन पर किया जाता है। तो आप लोगों ने इसमें जो भाग देखे हैं वो सदस्यता के टोटल तीन भाग हो जाते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं स्क्रीन का, जिससे आपको पता चल जाए कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है और किस कितने भागों में बांटा गया है।
सॉरी, मैंने आपको दो भागों में बता दिया था, ये चूँकि तीन भागों में है, एक आजीवन सहायक और मानद। तीन भागों में क्या है, क्या तीनों में डिफरेंस है, ये भी मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। जो NCC कर चुका है कैडेट के रूप में उसको तो आजीवन सदस्यता मिलनी ही मिलनी है। इसके बाद में सहायक के रूप में किसको मिलेगी, जो पीआई स्टाफ में रहा है, आर्मी का जो स्टाफ है, उन NCC के अधिकारियों को इसकी सहायता सदस्यता मिल जाएगी। अब मानद सदस्यता किसको मिलेगी, जो व्यक्ति ना तो आर्मी से है और ना NCC से है, लेकिन उसने NCC में किसी भी प्रकार का योगदान दिया है, उसकी सहायता की है, तब उसको मानद सदस्यता दी जाएगी। वो भी NCCA यानी कि NCC alumni association के कार्यकारी समिति द्वारा नामांकन किया जा सकता है। तो कार्यकारी समिति यदि चाहेगी तो आपको मानद सदस्यता दे सकती है और इसके अलावा कोई इसका विकल्प नहीं है। इसके बाद में कुछ एक्टिविटीज़ की फ़ोटोज़ में लगाई गई हैं और इसमें संपर्क करें में आपका W W W dot Indian N C C India N C C dot N I C dot in oblique alumni, ये आपकी वेबसाइट का लिंक दिया गया है। इसके बाद में दो आपको मेल आईडी दी गई हैं। पहली है N C C alumni S A double S N at the rate Gmail dot com और दूसरी है N C C alumni A double S N at the rate N C C India dot N I C dot in और हेल्पलाइन नंबर है इसका plus nine one nine eight seven one two seven two zero two one. तो इसका हेल्पलाइन नंबर है। इस तरीके से हमने पूरी जो बुकलेट थी पीडीएफ के रूप में उसको हमने जाना है, पूरा समझा है। इसके बाद में हम थोड़ा सा प्रोसेस देख लेते हैं क्या है इसका। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, पेशेंस बना करके रखें। यदि आप लोग कहेंगे तो मैं अलग से भी इसकी किसी भी टॉपिक पर वीडियो बना दूंगा, क्योंकि मैंने इसके गाइडलाइंस को ठीक से पढ़ा है इसलिए मैं आपको समझा पा रहा हूँ। चलिए हम स्क्रीनशॉट्स देख लेते हैं क्या उसमें है। ये मैंने अपना रजिस्ट्रेशन इसमें किया था। इसकी जो वेबसाइट है ये आप लोग देख सकते हैं, N C C auto A U T O dot G O V dot in oblique alumni, जिसके बाद में रजिस्ट्रेशन होगा ऑब्लिक करके। इतना भी आप डाल देंगे तो भी चलेगा, और केवल आप इतना भी डाल देंगे N C C auto dot G O V dot in तो भी आपका खुल जाएगा। इसके बाद में इस तरीके का आपको वेबसाइट का इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे ऊपर आपको लिखा रहेगा रक्षा मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। इसके बाद तीन आपको बटन्स दिखाई देंगे, उसमें लिखा होगा rules and regulations, log in, registered alumni. तो यहाँ पर जितने भी रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं उनकी नंबर ऑफ रजिस्टर्ड कैंडिडेट आगे है। इसके बाद में आपको कुछ फोटोज़ दिखाई देंगी। इसके बाद तीन स्टेप में है ये फॉर्म। पहला स्टेप है आपका बेसिक एंड NCC डिटेल्स है, दूसरा कम्युनिकेशन डिटेल है, तीसरा है अदर्स। ठीक है, बेसिक डिटेल्स में आपकी सबसे पहले फोटो आ जाएगी। फोटो में आपको क्या करना है, दो एमबी से छोटी फोटो डालना है, दो एमबी से ऊपर होगी तो आपकी नहीं लेगा, तो दो एमबी की भी ना डालें, एक एमबी से डेढ़ एमबी के बीच की डाल दीजिए, क्वालिटी भी बढ़िया रहेगी और आपकी आसानी से अपलोड हो जाएगी। कोशिश ये करिए कि आपका जो स्क्वायर शेप है केवल उसी को करिए, यानी कि वर्गाकार में आप फ़ोटो पहले ही कट करके रखिए, वरना इसमें दिक्कत करेगी वो। इसके बाद ड्यूरेशन आपको इसमें देनी है, तो कब से कब तक आपने किया है। ड्यूरेशन में आप क्या देंगे, तो ड्यूरेशन में आप देंगे यदि आपके पास कोई प्रूफ है तो उसके हिसाब से आप डालिए। जैसे कि आपने इनरोलमेंट फॉर्म भरा होगा तो इनरोलमेंट फॉर्म में क्या डाल डेट आपने डाली थी, या फिर आपका पीडीएफ हो उसका इनरोलमेंट लिस्ट का, या आपके पास उसकी फ़ोटो हो जो कि आपके नोटिस बोर्ड पर लगती है बटालियन में भी और कॉलेज में भी, स्कूल में भी, तो उसके अनुसार ये डेट डालनी है। यानी कि ये फ्रॉम डेट में आएगी आपकी इनरोलमेंट डेट। टू डेट में क्या आएगी? टू डेट में आपकी वो डेट आएगी जिस दिन आपको सी सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ, ठीक है। यानी आप ये सर्टिफिकेट होल्डर भी हैं तब भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, बी सर्टिफिकेट होल्डर हैं तो भी कर सकते हैं, और सी सर्टिफिकेट होल्डर हैं तो भी आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। इसके बाद टू डेट में आपको एक बार फिर से कंफर्म कर दूं, सर्टिफिकेट पर एक डेट होती है जिसको सर्टिफिकेट नंबर के साथ में लिखा जाता है, उसके नीचे लिखा जाता है, वो मैं अभी आपको दिखा दूंगा। इसके बाद में आपको ईयर डालनी है, ईयर ये डालनी नहीं है आपको, sorry, from date to date डाल देंगे जैसे आप, तो ये ऑटो कैलकुलेट कर लेगा, ठीक है, कितने दिन, कितने समय तक, कितने ईयर तक, कितने मंथ तक ये आप लोग NCC में रहे हैं। इसके बाद में कैटेगरी ऑफ मेंबरशिप, तो आपका ऑटोमेटिक इसमें सिलेक्ट हो जाएगा लाइफ मेंबर। इसके बाद में आप इसमें अपना कुछ डिटेल देंगे, इसमें थोड़ा बहुत आपको एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के बारे में बताना होगा कि NCC में आपने क्या क्या किया, क्या अचीवमेंट है, तो वही आप दे देंगे। इसके बाद में NCC कैंप्स के बारे में देंगे, तो NCC में कौन कौन से आपने कैंप अटेंड किए हैं, जो आपने अटेंड किया उसको ड्रॉप डाउन लिस्ट से सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में NCC डिटेल्स में आपके cadet type in case of person being both, तो इसमें है J D, J W, S D, S W cadet, तो इसमें आपको केवल एक ही सिलेक्ट करना है। जे डी मतलब होता है junior division, J W means होता है जूनियर विंग, एस डी मतलब होता है senior division, S W means होता है सीनियर विंग। इसके बाद आपका H Q D G N C C, H Q means headquarter, D G means director general, N C C means national cadet corps, state directorate. तो इसमें जैसे ही आप ड्रॉप डाउन करेंगे तो आपके दो ऑप्शन आएंगे, एक, एक तो आएगा H Q D G N C C, दूसरा आएगा स्टेट डायरेक्टरेट। तो आपने जिससे करा हो वो आप सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में अदर ऑप्शन आपके खुलते चले जाएंगे और आप उनको भरते चले जाएंगे। पहला है स्टेट डायरेक्टरेट, यदि आपने सेलेक्ट किया है तो आपने स्टेट सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद में स्कूल, कॉलेज या इंस्टीट्यूट का नाम भरना पड़ेगा। इसके बाद में आपको NCC सर्टिफिकेट का नंबर डालना पड़ेगा। ए किया है तो एक डालिए, बी किया है तो बी डालिए, और सी किया है तो सी का नंबर डालिए। इसके बाद में अचीवमेंट्स इन NCC, तो ये अचीवमेंट्स यहाँ पर आप डाल देंगे। इसके बाद में आप NCC कैंप्स के बारे में डालेंगे, जो जो आपने कैंप किए हों तो वो आप इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करके आप आगे बढ़ जाएंगे, नेक्स्ट स्टेप पर आप बढ़ जाएंगे। लेकिन इसमें आप लोगों को दिक्कत कहाँ पर आएगी मैं आपको बता देता हूँ। जहाँ पर NCC सर्टिफिकेट नंबर है वहाँ पर आपको दिक्कत आ सकती है, और एक तो आएगी आपको दिक्कत फ्रॉम और टू डेट में, तो दोनों कन्फ्यूजन मैं आपको सर्टिफिकेट पर ले जा करके दूर कर देता हूँ कहाँ ये नंबर आपको मिलेगा। कई बच्चों ने क्वारी की है YouTube चैनल पर मेरे कि सर NCC सर्टिफिकेट का नंबर क्या होता है, तो मैं आपको आज ये बता देता हूँ लाइव। इस तरीके से ये हमारा बी सर्टिफिकेट है। बी सर्टिफिकेट को जैसे ही हम जूम करेंगे तो यहाँ पर आपका नीचे लिखा होगा, यहाँ ऊपर आपका प्रमाण पत्र लिखा हुआ है और कौन सा सर्टिफिकेट है वो भी इसमें लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है बी प्रमाण पत्र, इसके नीचे क्रम संख्या लिखी होती है, इसी को हम सर्टिफिकेट नंबर बोलते हैं या फिर सीरियल नंबर बोलते हैं। इसमें लिखा हुआ है U P S oblique B C A R D oblique army oblique two zero one one oblique one zero nine eight. तो ये आपका नंबर हो जाता है। ये आपको सेम नहीं डालना है, ये आपको अपने सर्टिफिकेट से देख करके डालना है और नीचे आपको सर्टिफिकेट जारी करने की डेट दी गई है। ठीक है, तो डेट का आपको पता चल गया और आपको आपका सर्टिफिकेट नंबर भी मिल गया। इसके बाद में आपने जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट किया तब आपका पार्ट टू खुल जाएगा। इसमें आपको कम्युनिकेशन डिटेल्स डालनी होगी। कम्युनिकेशन डिटेल्स में आपका कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा, ईमेल आईडी रहेगी और एक वेरिफिकेशन कोड आपको डालना पड़ेगा जो कि आपको भेजा जाएगा, आपके ईमेल पर सेंड किया जाएगा। इसके बाद वहाँ से देख करके आप इसमें भर देंगे और वेरीफाई कर देंगे। इसके बाद आपको करंट एड्रेस डालना है आपका और यहाँ पर जो वेबसाइट होगी, वेबसाइट में आपका विजिटर काउंट आएगा। जितने भी विजिटर्स यहाँ पर काम कर चुके हैं, सॉरी यहाँ पर विजिट कर चुके हैं वो यहाँ पर आएंगे, उसकी ये काउंटिंग बढ़ती चली जाती है, तो इससे कोई ज़्यादा वो नहीं है। फीडबैक में यहाँ पर कोई अभी बटन इनेबल नहीं हुआ है। एडमिन लॉगिन, लॉगिन का एडमिन्स के लिए है। वेबसाइट पॉलिसीज़ देख लीजिए। कॉन्टैक्ट अस में अभी कुछ डला नहीं था, मैंने जैसे ही टैप किया था तो काम नहीं कर रहा था, लेकिन हो सकता है जब मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उस टाइम तक ये जोड़ दिया जाए या फ्यूचर में जोड़ दिया जाए। हेल्प में अभी कुछ जुड़ा नहीं था। इसके बाद वेब इंफॉर्मेशन मैनेजर देख लेना। तो कॉन्टैक्ट अस और हेल्प, ये दो सेक्शन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। हालांकि मैंने आपको एक हेल्पलाइन नंबर दे दिया है, इससे आपके सारे काम हो जाएंगे और ईमेल एड्रेस भी मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है। कोशिश करूंगा डिस्क्रिप्शन में भी देने का, ताकि आप लोगों का काम जल्दी से बन जाए। इसके बाद में आपका है करंट एड्रेस के बाद में आपका परमानेंट एड्रेस मांगेगा। परमानेंट एड्रेस में भी आप इसमें फिल करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, थर्ड स्टेप खुल जाएगा। थर्ड स्टेप है आपका अदर्स, तो इसमें करंट जॉब डालेंगे आप। My country, my contribution to NCC and the NCC alumni can be can buy. तो ये किस तरीके से आप उसमें कंट्रीब्यूट करना चाहेंगे, तो ये सारी चीज़ें अपने हिसाब से लिख लेना। डेजिग्नेशन अभी आप क्या करते हैं, किस पद पर हैं वो लिख देना। एलुमनी रजिस्ट्रेशन फ़ी आपकी शो हो जाएगी। आप क्या क्या दिखाना चाहते हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करना है तो आप अपना स्टेट डायरेक्टरेट दिखाना चाहते हैं, नाम दिखाना चाहते हैं और ईमेल दिखाना चाहते हैं, तो पहला स्टेप, पहला ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे, वरना आप दूसरा कर लेना या फिर तीसरा भी आप कर सकते हैं। केवल नाम दिखाना है तो दूसरा करना है और कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको शेयर नहीं करनी है तो ऑप्शन तीसरा आप सिलेक्ट कर लेंगे। मेक पेमेंट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप रीडायरेक्ट होकर के पेमेंट मेथड पर पहुंच जाएंगे। इस तरीके से आपका वहां पर जो खाता है वो एसबीआई का होगा, तो आपका एक इस तरीके से पेज आएगा, इसको आप कंफर्म करेंगे किस तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं। तो बीपीए है और क्यूआर कोड है, दो तरीके से आप इसमें कर सकते हैं। बीपीए मीन्स होता है वर्चुअल पेमेंट एड्रेस। कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद चूंकि मैंने क्यूआर कोड लिया था तो क्यूआर कोड मेरा जनरेट हो गया था, इसको मैंने जैसे स्कैन किया तब उसमें प्रॉब्लम क्रिएट हुई। हो सकता है मेरा नेट वीक चलने के कारण पेमेंट सक्सेसफुली वहाँ पर सेंड नहीं हो पाई हो, लेकिन मेरे अकाउंट से पैसे कट गए थे, जिसका मैंने एसबीआई से कांटेक्ट किया तो एसबीआई वालों ने मुझे साफ मना कर दिया कि आपको यहाँ से कोई हेल्प नहीं मिल पाएगी, चूँकि मैंने क्यूआर कोड का इस्तेमाल किया था जो कि एक थर्ड पार्टी के द्वारा पेमेंट किया गया था, जिस प्लेटफॉर्म का नाम है फ़ोनपे। और फ़ोनपे और एसबीआई दोनों ही ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है, इससे पेमेंट फंसती नहीं है। तो पेटीएम ने मुझसे, सॉरी, फ़ोनपे से, फ़ोनपे ने मुझसे तीस दिन का टाइम मांगा है। उसने ये भी बोला है कि हमने आपकी क्वेरी को डाल दिया है। और इस तरीके से जब मैंने अपना फॉरवर्ड पासवर्ड किया है लॉगिन करते टाइम, क्योंकि मुझे कोई भी ईमेल प्राप्त नहीं हुआ था, चूँकि पेमेंट उनके पास नहीं पहुंच पाई थी, तो मेरा लॉगिन भी नहीं हो रहा था और कोई भी मेल वहाँ से मुझे प्राप्त नहीं हुआ था। और इसमें लिख के आ रहा था we are sorry page not found, तो मेरा डेटा इसमें नहीं था, यानी कि मेरा जो ईमेल है वो इसमें रजिस्टर्ड नहीं हुआ था। इस रिगार्डिंग मैंने हेल्पलाइन नंबर पर भी कॉल किया, लेकिन वहाँ पर कोई भी मुझे रिस्पॉन्स नहीं मिला। वहाँ उन्होंने यह कॉल कह के टाल दिया कि कल फ़ोन करना, तो कल फिर मैं फ़ोन लगाऊंगा, फिर देखते हैं क्या होता है। शुरुआत में इस तरीके की बात नहीं होनी चाहिए थी, ठीक है। इसको लेकर के मैंने एक ट्वीट भी किया था, ट्वीट में मैंने स्क्रीनशॉट भी डाला था, H Q D G N C C को टैग किया था, डिफेंस मिनिस्ट्री को भी मैंने टैग किया था, जिसमें मैंने लिखा था this website of N C C alumni association not working properly, registration fees successfully debited from my account but registration not complete and I am unable to log in, also trouble with other options. तो कई सारे ऑप्शंस में मुझे दिक्कत हो रही थी, तो मैंने ट्वीट कर दिया था, लेकिन इसका भी कोई रिप्लाई नहीं आया। तो इन लोगों का काम थोड़ा सा अभी ढीला है, बाद में टाइट कर लें तो सही रहेगा, क्योंकि एलुमनी क्यों आएंगे प्लेटफॉर्म पर यदि उन्हें रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। सौ सौ रुपये कलेक्ट करके आप कुछ भी कर सकते हैं, एक अच्छा सा प्लेटफॉर्म तैयार करके। हालांकि इसमें मुझे आशा है कि बहुत अच्छा काम होगा और भविष्य में सब कुछ सही होने की आशा है। तो हम लोगों ने इसमें बुकलेट के बारे में जान लिया और हमने इसमें स्क्रीनशॉट्स के माध्यम से कुछ स्टेप्स भी देख लिए। चलिए हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को एक बार खोल करके भी देख लेते हैं किस तरीके से खुलती है। इस तरीके से आपने यहाँ पर डाला है N C C auto dot G O V dot in oblique alumni. अभी तक जो भी रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं वो एक सौ पैंसठ हो चुके हैं। ये आपका लाइव है, ये अब मैंने आपको लाइव दिखा दिया कि किस तरीके से क्या होगा। तो ये आपका नंबर इसमें शो हो रहा है, आप चाहें तो इसको कॉल कर सकते हैं। इसके बाद में आपको ब्रोचर इसमें मिल जाएगी पीडीएफ के रूप में, इंग्लिश में करना है, हिंदी में करना है या जिस लैंग्वेज में करना है, आप अपने हिसाब से डाउनलोड करिए, पढ़िए, समझिए और फिर रजिस्ट्रेशन करिए। बिना रूल्स एंड रेगुलेशन को पढ़े हुए आप रजिस्ट्रेशन मत करिए। आपको यदि अच्छा लगे, समझ में आए तो इसमें रजिस्ट्रेशन करना।
वरना कोई दिक्कत नहीं है, सौ रुपये आप अपने सेफ रख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोगों ने काफ़ी जान लिया है और वैसे भी इसमें ज़्यादा कुछ अभी वेबसाइट पर दिया नहीं गया है, काफ़ी सारे बटन अभी इनेबल नहीं है। तो इसमें जो सबसे ऊपर आपको तीन बटन दिख रहे हैं रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में, आप ज़रूर इसमें क्लिक करके पढ़िए। चलिए मैं क्लिक करके आपको दिखा ही देता हूँ। इस तरीके से उसमें रूल्स एंड रेगुलेशंस आ जाते हैं। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर के भी पढ़ सकते हैं या फिर आप लाइव पढ़ सकते हैं। मैंने पूरे पढ़े हुए हैं, काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। और आपको इसमें एज आ पार्टिसिपेंट और आपको किसी भी पद पर भी नियुक्त किया जा सकता है। आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो आपको कोई पद मिल जाएगा और आप अच्छे से इसमें काम कर सकते हैं। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो दिल्ली में ही है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है NCC alumni association का। और इसको कंपनीज एक्ट के तहत रजिस्टर्ड किया गया है। ये चीज़ आप लोग चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा है सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860। चलिए आप इसमें कंफर्म कर लेना कंपनीज़ के है या फिर सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंतर्गत इसको रजिस्ट्रेशन किया गया है। फिर इस कंफर्मेशन को आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर के बताएंगे कि सही ऑप्शन क्या है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और जाने से पहले सब्सक्राइब करना, लाइक करना। जय हिंद।